Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे UP D.El.Ed first semester. First semester में जो आपका पहला पेपर है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, child development and process of learning, इसकी क्लासेस कंटिन्यू है, यानी कि यूपी D.El.Ed फर्स्ट सेमेस्टर की क्लासेस कंटिन्यू है। और जो ये आपका फर्स्ट पेपर है इसकी तीन क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं। कितनी? तीन क्लास कंप्लीट हो चुकी हैं। आज की ये क्लास नंबर फोर रहेगी। और ये जो तीन क्लास करवाई गई हैं इनको अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, वहां से सभी क्लासेज आपको कंटिन्यू मिल जाएंगे। बाल विकास क्या होता है, बाल विकास की अवधारणा क्या होती है, इसका क्षेत्र क्या होता है, बाल विकास के अध्ययन का महत्व क्या है। फिर सेकंड चैप्टर आता है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, जिसमें पिछली क्लास में हमने शैशवावस्था पढ़ी थी, अर्थ, परिभाषाएं, इसकी विशेषताओं को समझा था। आज हम बात करेंगे शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है। ओके, और छोटा सा टॉपिक रहेगा, शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या रहेगा। इसके बाद फिर हम लोग बाल्यावस्था की तरफ बढ़ेंगे। देखिए, जैसा कि बताया गया था कि शैशवावस्था जो है ये आ, हमारी पहली स्टेज होती है, ठीक है। शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था आती है, बाल्यावस्था के बाद किशोरावस्था आती है, फिर प्रौढ़ावस्था आती है। और जो शैशवावस्था है इसका जो समय है वो जन्म से पाँच वर्ष माना गया है, ठीक है। पाँच या फिर आपको छः भी लिखा हुआ मिल सकता है, लेकिन कुल मिलाकर के जीरो से पाँच वर्ष का जो समय है वो शैशवावस्था का समय माना गया है। उसके बाद छः से बारह बाल्यावस्था है, फिर बारह से अठारह किशोरावस्था है, फिर उसके बाद प्रौढ़ावस्था शुरू हो जाती है। तो शैशवावस्था में शिक्षा के स्वरूप की अगर बात करें तो इसका मतलब यह है कि शैशवावस्था में हम बालक को शिक्षा किस तरीके से दे सकते हैं, बालक को कैसे शिक्षा देनी चाहिए और किस प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए, क्या क्या उसको हमें सिखाना चाहिए। शैशवावस्था में जीरो से पांच वर्ष का बच्चा है तो उसको हम किस तरीके का ज्ञान दे सकते हैं। शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से मानव जीवन में शैशव काल, मानव जीवन में शैशव काल का बहुत महत्व, यानी कि शैशव काल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि यही वो शुरुआती दौर होता है, है ना। वैलेंटाइन ने इसे सीखने का आदर्श काल, आइडल पीरियड ऑफ लर्निंग कहा है। किसने कहा है? वैलेंटाइन ने कहा है। ये भी चीजें आपको ध्यान रखनी होंगी क्योंकि आपका जो एग्जाम है उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी रहेंगे, अति लघुत्तरीय भी रहेंगे और लघुत्तरीय भी रहेंगे, इसलिए आपको डीप जाना पड़ेगा, छोटे छोटे पॉइंट्स को याद रखना पड़ेगा। हो सकता है पूछ ले कि सीखने, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है? वैलेंटाइन ने कहा है, ठीक है। उसके बाद वॉटसन कहते हैं कि शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता विकास की और किसी अवस्था की तुलना में बहुत अधिक होती है। डेवलपमेंट की जो बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है, उनकी तुलना में जो शैशवावस्था है वो बहुत तीव्र होती है, वो बहुत तीव्र होती है, ठीक है। अब देखिए हमें बालक को किस तरीके की शिक्षा देनी चाहिए। पहली बात तो बालक में अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए, क्योंकि वो बहुत छोटा बच्चा है, वो कोरा कागज है और उस कोरे कागज पे हम जो कुछ लिख देंगे वो हमेशा हमेशा के लिए लिख जाएगा, अमिट रहेगा, फिर वो कभी मिटेगा नहीं। कहने का मतलब जो आदतें, जो शिक्षा हम बच्चे के दिमाग में डाल देंगे, जो उसको बता देंगे, वो हमेशा के लिए उसको समझेगा, है ना। अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए, बच्चों के अच्छी हैबिट्स बनानी चाहिए। शैशवावस्था में शिशु को इस प्रकार की शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए जिससे उनमें उत्तम आदतों का निर्माण। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यही चीज़ है कि हम बच्चों को हैबिट्स सिखाते हैं, जो अच्छी, जो गुड हैबिट्स हैं, गुड मैनर्स हैं, वो हम सबसे पहले बच्चों को सिखाने का प्रयास करते हैं। बेटा बाय बोलो, नमस्ते करो, पैर छुओ, ये सब चीज़ें बच्चों को सिखाते हैं। और हम क्या सिखाते हैं, समय पर उठना चाहिए, समय पर खाना खाओ, समय पर सो जाओ। छोटा बच्चा है जो है गंदा भी रहता है और मिट्टी में भी खेलता है, तो शरीर की स्वच्छता का बहुत ध्यान पेरेंट्स को भी देना चाहिए और खुद भी बच्चे को सिखाना चाहिए कि हमें कितने साफ सफाई का कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारी लाइफ में। अगर हम स्वच्छ रहेंगे, साफ रहेंगे तो बीमारियों से बचे रहेंगे, है ना, सुंदर भी दिखेंगे। तो ये सब चीज़ें हम बच्चों को सिखा सकते हैं कि हमें शरीर की स्वच्छता भी रखनी है, समय पर उठना है, समय पर खाना है, समय पर सोना है। ओके, तो इस तरीके से अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए। दूसरा पॉइंट आता है आत्मनिर्भरता की शिक्षा। छोटा बच्चा है उसे हम आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रेरित करें कि वो आत्मनिर्भर बन सके। कैसे? शैशवावस्था में बालक को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें अपना कार्य स्वयं करने देना चाहिए। जो छोटे-छोटे काम हैं जो बच्चा खुद कर सकता है उसको हम खुद करने देना चाहिए, इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, है ना। और शिक्षक के द्वारा, टीचर के माध्यम से आत्मविश्वास की भावना विकसित की जानी चाहिए। कोई काम है तो बच्चे को प्रोत्साहित करो, इनकरेज करो, है ना। छोटा बच्चा है, टेढ़े मेढ़े अक्षर बना रहा है, शुरुआत में लिखने की कोशिश कर रहा है, उसको लिखने दो, बनाने दो, बार बार उसको मत टोको, है ना। इस तरीके से बच्चे के अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा और जैसा भी उसने उल्टा सीधा जो भी कुछ बनाया है उसकी तारीफ करो कि वेरी गुड, थोड़ा और प्रयास करो, थोड़ा और प्रयास करो, हमें डांटना मारना नहीं चाहिए, है ना। बच्चे को छोटे छोटे काम बच्चा कर रहा है उसको खुद करने देना चाहिए, उसे इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, आत्मनिर्भर बनाने की ओर से बढ़ाना चाहिए, आत्मनिर्भरता की शिक्षा हम दें। अच्छा, आपको बताते चले डियर फ्रेंड कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि जैसे आपके D.El.Ed में फर्स्ट सेमेस्टर में आठ सब्जेक्ट हैं, कितने हैं? आठ सब्जेक्ट हैं। तो अगर आप पेड कंटेंट लेते हैं जिसमें हम आपको फुल कंप्लीट कोर्स आपको प्रोवाइड कराएंगे, जिसमें आठ सब्जेक्ट की कंप्लीट पीडीएफ रहेगी, टॉपिक वाइज कंटेंट रहेगा, फिर आपको क्वेश्चन आंसर दिए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, अति लघुत्तरीय होंगे, और लघुत्तरीय प्रश्न रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से फुल कंटेंट आपको दिया जाता है पढ़ने के लिए। ओके, उसके लिए आपको कुछ फीस पे करनी होती है। उस वो फीस आप कैसे, तो उसके लिए आपको कैसे कांटेक्ट करना होगा, आप हमें 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप नोट्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि आपको कैसे नोट्स मिलेंगे, फीस क्या रहेगी। ओके, चलिए, क्रिया और खेल के द्वारा शिक्षा। छोटे बच्चे हैं, इमिटेशन अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं, नकल करके सीखते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है क्रिया और खेल के द्वारा शिक्षा। बालक एक्टिविटी करके सीखता है, बच्चा खेल के माध्यम से भी सीखता है। शिशु जन्म से ही क्रियाशील होता है, खेल में उसकी सहज रुचि होती है और सबसे अच्छा उसको खेल ही लगता है। ओके, इसीलिए छोटे-छोटे बच्चों को खेल के माध्यम से सिखाया जाता है। अतः उसे खेल द्वारा और करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग जो है का पूर्ण अवसर देना चाहिए कि बच्चा खेल के माध्यम से सीखे, बालक करके सीखे। जैसे यहाँ पे बच्चे क्या हैं, ये क्लास में हैं। ओके, अब ये कुछ चीजें, कुछ शेप्स दे दिए गए इनको और फिर उनको ये क्या कर रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग उसको बिल्डिंग बनाने का प्रयास कर रहे हैं, उनको एक दूसरे के ऊपर रखने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। अलग-अलग तरीके से उनको बिल्डिंग बनाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे कुछ छोटे-छोटे देखिए सर्कल दे दिए गए हैं इनको, प्लेट्स वगैरह। अब ये उनके माध्यम से गोल बनाएंगे या जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं, यानी कि खेल खेल में सीख रहे हैं। यहाँ पे टीचर इन बालकों को विज्ञान साइंस पढ़ा रही हैं, जिसमें क्या है, खेल बच्चों को बहुत मजा भी आ रहा होगा इसमें, है ना, और लर्निंग भी हो रही है। तो लर्निंग बाय डूइंग करके बच्चे यहाँ भी सीख रहे हैं, करके बच्चे यहाँ भी सीख रहे हैं, और यहाँ बच्चे कर भी रहे हैं, सीख भी रहे हैं, काम करने में मजा भी आ रहा है, खेल भी हो रहा है, शिक्षा भी हो रही है। इस तरीके से हमें बच्चों को खेल खेल में सिखाना चाहिए, लर्निंग बाय डूइंग का पूरा ध्यान रखना चाहिए। जैसा कि स्ट्रेंग का स्टेटमेंट है, स्ट्रेंग कहते हैं शिशु अपने और संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल द्वारा ही सीखता है। कहना भाई, मित्र बनाना कहाँ से सीखता है, मित्र और एक दूसरे का सहयोग करना, भ्रातृत्व, भाईचारे की भावना, ये सब चीज़ें वो खेल के माध्यम से सीखता है। जहाँ चार छह लोग वो ग्रुप में खेल रहे होते हैं, वहाँ से वो एक दूसरे का सहयोग कैसे करना है, मित्रता क्या होती है, भाईचारा क्या होता है, ये सब चीज़ें वो खेल के माध्यम से सीखता है, है ना। समाज के बारे में सीखता है। पाठ्यक्रम रुचिकर होना चाहिए। देखिए छोटे बच्चे हैं, उनका पाठ्यक्रम रुचिकर होना चाहिए, जिसमें जिसको पढ़ने में उनको इंटरेस्ट आए, मजा आए। पाठ्यक्रम रुचि, क्रिया और खेल के सिद्धांतों पर आधारित हो, है ना। बच्चे की रुचि, इंटरेस्ट को देखते हुए, बच्चे की एक्टिविटी को देखते हुए कि आखिर कौन-कौन सी एक्टिविटी बच्चे करते हैं और कर सकते हैं, इस तरीके का पाठ्यक्रम होना चाहिए। खेल के सिद्धांतों पर आधारित होना चाहिए कि बच्चे खेल खेल में सीखें। इसके लिए किंडरगार्टन और मॉन्टेसरी प्रणाली से सिद्धांतों का अनुकरण करना चाहिए। जो किंडरगार्टन और मॉन्टेसरी प्रणाली में जो सिद्धांत दिए गए हैं, हमें उनको पाठ्यक्रम में उतारना चाहिए, उनकी नकल करनी चाहिए। शिक्षण विधि क्रियात्मक हो, वही बात फिर है क्रियात्मक। देखिए, इस समय सीखने की प्रक्रिया पर विशेष ध्यान देना चाहिए। क्या होना चाहिए? जो लर्निंग प्रोसेस है उस पर बहुत फोकस करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। शिशु को क्रिया, खेल तथा वस्तुओं के माध्यम से शिक्षा देनी चाहिए। हम जैसे जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी किताबें आपने देखी होंगी, डेफिनेटली देखी होंगी। उनकी किताबों में मैटर कम लिखा होता है, पिक्चर्स ही पिक्चर्स होती हैं, है ना। छोटे बच्चों की किताबों में खूब पिक्चर्स आपको देखने को मिलेंगी। क्यों? क्योंकि बच्चा इन पिक्चर्स को देखने में उसको मजा आता है। इन पिक्चर्स में कहानियां लिखी होती हैं, इन पिक्चर्स को देख करके वो सीखता है। ऐसा तो नहीं कि वो सीधा कंटेंट पढ़ने लग जाएगा, है ना। तो छोटे बच्चों की बुक्स में इसीलिए पिक्चर्स होती हैं, वो देख करके सीखता है। और दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करना चाहिए बच्चों के लिए। बच्चा सामने देख भी रहा है और सुन भी रहा है, तो ये दृश्य और श्रव्य दोनों प्रकार की सामग्री इसके लिए उपलब्ध है। यहाँ भी बच्चा सामने देख भी रहा है और सुन भी रहा है, ये दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। अगर केवल ये, अगर ये स्मार्ट बोर्ड ना होता, सिर्फ ये बोर्ड होता तो बच्चों को इतना इंटरेस्ट नहीं आता, लेकिन इस स्मार्ट बोर्ड पे बच्चों को ज़्यादा मजा आ रहा है। तो हमें इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे इंटरेस्टेड किस में हैं, ठीक है, बच्चों को पढ़ने में आनंद किस में आएगा। इस अवस्था में शिक्षा प्रदान करते समय चित्रों एवं कहानियों से शिशु अधिक प्रभावित होता है और शिशुओं की शिक्षा को अधिक से अधिक रोचक बनाने का प्रयास भी किया जाना चाहिए। शिशुओं की पुस्तकों में चित्र अधिक होने चाहिए और इसीलिए होते भी हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये हमने समझा कि शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है। आप सामने इस कंटेंट में, इस पीडीएफ में ये देख पा रहे होंगे कितना सरल भाषा में पिक्चर्स के माध्यम से लिखा हुआ है और इसी तरीके के आपको सभी सब्जेक्ट्स मिलते हैं। और जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम बाल्यावस्था को समझेंगे और बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं और फिर बाल्यावस्था का जो है कि शिक्षा का स्वरूप क्या होता है, बालकों को किस तरीके से शिक्षा देनी चाहिए, ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड अगर अभी तक आपने नोट्स नहीं लिए हैं तो ये जो नंबर दिया गया है यहाँ फटाफट व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको 8 कंप्लीट सब्जेक्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। Thank you so much.